तो जैसे कि आप सभी इतनी उमर हुगे या तो चोटे बच्चे को होगे, सब पढ़े लेके हो, सब ने मांस्टर्स कर रखी है, और सब सिस्टम को जान देखे हैं, जैसे हम नंबर सिस्टम की बात कर रहे हैं, तो पहले क्या रहा है उसमें? पहले क्या रहा है, बोलो जोड से बोलो, वन आ रहा है, नंबर आ रहा है, तो नंबर क्या होता है, पहले को हम पता चले नंबर क्या है, वाट इस नंबर? तुम्हारा नंबर आ गया, इसका नंबर आ गया, इसका नंबर कर गया, भाई लाइन में लगा था मेरा नंबर था, मुझे दूनी जाने दिया, कहते नहीं कहते? कहते लड़ाई होती नहीं होती? जब बेंग में पैसा जमा करने जाते हो, निकाम ने जाते हो, मिजली का बिल जमा करने जाते हो, वहाँ लाइन लगती है, नंबर मिलता है, डॉक्टर के पास जाते हो, क्या होता है वाँ? म effectiveness is any number? मिलता है number नहीं, not you? तो number नहीं सुमझ्ज मैं आते है, number का है. लाएन लगा रही है, उसमें number है, इसका दूसरा number है, इसका आतीसर परatinам है and visa number है. तु मेरे सामने क्षी क्यों आ गया है? तो पह lon pra away अब यह जो नम्बर इख निकल के लिया पहला नमर दुश्रा नमर तीश्रा नमर यह फ़स अइय सेकेंड आई अब इसी नम्बर में सारे शिस्टम से और मेरीation इसमें 0 तो नहीं जिकती है, तो 0 की भी value है, इसमें इनिटम्टी भी नहीं लेखा हुआ है, उसका भी है योगता में लेखा है, तो कहने का भाव है, जब कोई भी नम्मर 0 से सुरू हो जाता है, तो वो old number होता है, वो संपून संख्या होते है, और पहले जो है, एक, दू, ती संख्या है, संख्या है, सिस्टम क्या है, पहली ग्रास में पढ़ रहा है, परिक्षा देनी होगी, दूसरी में, दूसरी में पढ़ रहा है, उसकी परिक्षा देनी होगी, फेल हो गया, तो पर दूसरी में रहेगा, पास हो गया, तो सिस्टम हो गया, यह हमारे सूर का सिस् तो हमें यहाँ पर इंटेंस एक्जाम आपको यह सिस्टम है सब्सक्राइब ऐसे ही हर चीज का सिस्टम है नमरों का प्रिश्टम कि जीरो लग गई तो तुल नमबर क्या दिया जीरो नहीं लगी तो नेच्टर नमबर क्या दिया खीक है अब इसके बाद समय आता है और नमर जो किसी से ना कटे सिस्टम में से नकल क्या रहा ना यही तो नमर है अब इसमें से यह देख रहो एक, दो, तीन, चार, पांस यह तीन कट रहा है किसी से नहीं कट रहा है तो क्या हो गया है और नम्मर आप ये पांस कट्रा है नहीं कट्रा तो और नम्मर जो नम्मर दो से ना कटे वो और है और जो दो से एकट जाए वो एवन सम और विसमसंख्या है समसंख्या क्या है और विसमसंख्या है यह जोड़े के साथ में हैं में यह बिना जोड़े कissement सब्सक्राइब और इसके बाद में आता है प्राइन नंबर किसे कहते हैं अब यह पढ़तो रहे हैं 1,2,3,4,5,6,7,5,7,9,9 तो कटला है तीन से जो इट सेल्फ जो अपने हाप से पटे वो प्राइम है उसको उप्रतिविसे से पढ़ा सकते हैं जो सिर्फ अपने आप से बात करता है अपनी मस्ती में मस्त रहता है वो प्राइम है अभी भी देख लेना उस ब्यक्ति का जो ब्यक्तित होगा वो अन्नी दुगों से अजाब होगा साथु है। एक आंथ में चले जाते एकांथ में नहींकिसी से बात करते ऑपने आप से बात करते और पिर दुनिया क्या करती है उंधी हुआ जाते है। सनिवारां नहीं आरहा है। थीक है। तो प्राइब्ट क्या है चुछ सिर्फ अपने आप से करते ह। 3 is divisional by itself, 5 is divisional by itself, and 11 is divisional by itself, 13 is divisional by itself, ठीक है, जो एक से ही कटे ही, एक के नावा किसी से लिए, ना कटे ही, ठीक है, इसके बाद होता है, बेस्नल नंबर, और बेस्नल नंबर क्या होता है, बेस्नल नंबर में विए अर्वेज 1 पे अपॉन, भाइब, अब पी अपॉन से उने कउन कउन से आते लें, जैसे, यू आ राइटिंधिर 2 अपॉन 6, और यू आ राइटिंधिर 2 अपॉन 4, राइट, इस बिविजन, and perfect answer is coming 1 by 2 mean 1 by 2 you are getting the perfect then that is not permain number that is not irrational number irrational number this number is not giving the perfect answer right if you are dividing by 3 you are divided 2 by 3 then this will become 3 cancel so what will be 0.666666 right so that is irrational number irrational number or irrational number permain or apply right perfect square perfect square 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 2 – square 3 – square 4 – square 5 – square square 2 – square 4 9 16 and 35 इस प्रिकार के चुछ नम्मर होते हैं वो क्या होते हैं परफेक्ट हें तो इस में आले हो प्रिकार के सबसे पहले चायब्टान जो खीया था इनज्य रोलल संनमर दूसरह क्या था तर और नमपर और और histकार था झींचनल नममर और परफेक्ट है स्क्वाय नमबर और परमे नमबर। कितनी नमबर उसमें से निकल करके आगे। अब इसी में एक बच्छा प्रेस्ट कर लेता है। सरफ सारे नमबर तो बता दिये। पर आप इंट्वीट्री की बात कर रहे थें। वाभी इंट्री नहीं है। क्या होता है यह तो आये नहीं क्योंकि से नमबर को जीरो से डिवायद करते हैं तो तो उसका तो कोई भी नमबर को हम जीरो से डिवायद करते हैं को उसका तो जोल रिज्ण आता है क्या आता है और किसी भी नमबर को हम जीरो से मनुपताएगा क तो क्या है ज смताएगा या है जीरो की कि जीरो की एट जीरो के और जीरों को किसी भी नमबर से डिवायद करते कि एट इस डिवायद करते हैं अब 0 किसी नमबर के साथ में लग जाए तो उसका कितने टाइंस बढ़ जाता है जितनी 0 लगेगी उतने टेंट टाइंस उसकी वैल्यों बढ़ जाए जिए, कोई भी नमबर गाए पढ़े लिखे बिक्ति के साथ में और एक ज्यादा पढ़ाद एक ब्यत्ति आ शे बाद देए को उसके व요 और एक पढ़े लिखे बिक्ति के साथ में एक सरावी आजायकी मान के चलो कि एक लेडिती से उसके वेष्य गैसे लिखे रभी और वो शराव हीigent तो घर में कैसा माहर होगा गरी बढ़ेगा या घटेगा घटेगा बढ़ेगा कब जब हम एक जैसे विचार के हो जाएंगे या उससे बेटर कुई हमें क्योंकि मैथ जो पढ़ाया जाता है वह मैथ व्यक्तिक्सिस पर पढ़ायाता है मैथ सिच्टिएशन पर पढ़ाया जाता है लोग बहुत सारी कहते हैं जी मैथ कहां काम आता है तो मैथ के बिना तो संसानी कुछ नहीं नहीं आप यह है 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 चौक ले रहे हो यह कैसे बना मैथमेटिक्स की बिना डायमेंशन की लिए बना हूँ आप आत उपर नीचे कर र इस नहीं ज़ता कुछ नहीं है, यह जो bench or desk बनी हुई है, यह mathematical dialysl नहीं होगी है, हमारे body का जो structure है, जो system है, skeleton system है, यह mathematical है, हल्का सा कही से नसित दर हो जाए, हल्का सा हटी इधर से उतर हो जाए, तो क्या होगा, fracture, दर्द हो जाता है, हल्का सा ही तो हुआ, लेकिन वह angle बनी तो बिना mathematics के आप बोड भी नहीं सकते, कि आप बोड कितने फिल रहे हैं, आप कितनी तेज आवाज आ रही हैं, तो mathematics ही को है, कितना दीमे फूल रहे हैं, that is mathematics, जब बच्चों को यह समझ में आ जाएगा, जिस दिन बच्चे यह समझ लेंगे, कि math के बिना इस संसार में कु हो जाएगा, तो फिर वो mathematics का जो गोविया बच्चों में रहता है, वो कभी भी नहीं रहे, और फिर उसको पढ़ाने का तरीका जो मेरा है, जिस प्रिकार से में ने पढ़ाया, उसी की duplicate copy किसी भी बच्चे को बुला लो, या मैने जैसे पढ़ाया, जिस दिन वो मेरी copy कर द हैं, सब बहुत अच्छा बढ़ाते हैं, एक ही बार में समझ आ जाता है, दुबारा पूछने की जलूरत नहीं होती है, तो अपनी जो पढ़ाने की बिद्धी है, एक बार revision मिलाना है, दो बार revision मिलाना है, उस बच्चे पर focus करके तो हो जो लाज बार बच्चा है, जो मेरी आपने जो पढ़ाया है, वो बहुत अच्चा पढ़ाया है, उसकी समझ में आ गया, तो इसका मतलब पूरी ख्लास समझ है, तो रहे हैं, सबना आ गया है? यस